तो चुनाव तनाव दे रहा है। अब तो पहलवानी के अखाड़े से राजनीति के अखाड़े में दो धुरंधरों को कांग्रेस ने उतार दिया है।
नहीं संदीप भाई, जो आपने अभी तमाम खिलाड़ियों के नाम लिए, जनरल बीके सिंह जी का नाम लिया, इसी प्रकार से आपने कहा कि भाई वो अगर भारतीय जनता पार्टी में आ गए तो आखिर में इस पे जो है इस तरह का सवाल खड़ा करने का तुक क्या बनता है।
हम्म। हम्म।
बजरंग और विघ्नेश का जो तुलना है, अगर आपको सही मायने में ये तुलना करना है तो अरविंद केजरीवाल से करिए।
हम्म। अच्छा।
केजरीवाल इसी प्रकार से जैसे विघ्नेश और बजरंग पहले दिन जब वो धरना पर बैठते हैं, आप याद करिए आईजी स्टेडियम में, तब वो ये कहते हैं कि हमारा कोई राजनीतिक महत्वाकांक्षा नहीं है, हमारे धरना प्रदर्शन, हमारी जो पहलवान बेटी और बहन है, हम उनकी अस्मिता की लड़ाई लड़ रहे हैं, हम हमारे से जो है राजनीतिक दल जो है दूरी बना के रखें।
हम्म।
आज वही विघ्नेश और बजरंग दोनों लोग उसी तरह से कर रहे हैं जैसे केजरीवाल ने कांग्रेस के
अच्छा, अरविंद केजरीवाल का यौन शोषण हुआ था, बीजेपी के सांसद एक कद्दावर स्थान पर पद पर आसीन ब्रजभूषण शरण सिंह, पर्दाफाश क्या हो रहा है?
नहीं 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 बोलने दीजिए, नहीं नहीं संदीप भाई, आप आप जब नहीं नहीं जब पर्दाफाश होता है सच्चाई का तो उसको रोक नहीं नहीं उसको रोकने की कोशिश नहीं नहीं उसको रोकने की कोशिश नहीं करिए, नहीं नहीं मैं कह रहा हूं ये देश की अस्मिता की बात है, ये जन अपेक्षा की बात है, नहीं ये अवधारणा की बात है, ये राजनीतिक सूचिता की बात है, ये राजनीतिक भाई स्वाभाविक है जो राजनीतिक चरित्र का जिस प्रकार का निर्माण हो रहा है।
पर्दाफाश आपका हो रहा है कि कौन सी सच्चाई का? नहीं नहीं, बिल्कुल नहीं रोक रहा हूं, मैं याद दिला रहा हूं कि यहां पर you are comparing apples and oranges. अच्छा, अवधारणा की, ओ अच्छा, राजनीतिक सुचिता, ओ हाँ,
आप अरविंद केजरीवाल को याद करिए कि कांग्रेस के शीला दीक्षित को जिंदगी भर जेल में सड़ाने का संकल्प लेकर कसम खा के, और जो व्यक्ति अपनी बच्चों की कसम खा के ये कहता हो कि कांग्रेस से हम कभी हाथ नहीं मिलाएंगे, जो ये कहता है कि भाई मनमोहन सिंह से भ्रष्ट सरकार इस दुनिया में कहीं नहीं होगी।
तो गौतम गंभीर राजनीति करने नहीं आए थे, विजेंद्र सिंह नहीं आए, राज्यवर्धन सिंह राठौड़ नहीं आए, बबीता फोगाट नहीं, योगेश्वर दत्त, वो राजनीति करने नहीं आए थे।
आज सर मैं कह रहा हूं कि वो ये कह के नहीं आए थे, नहीं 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 वो ये, अरे भाई मैं फिर वही कह रहा हूं, अंतर अंतर तो करना पड़ेगा ना, आप बुद्धिजीवी पत्रकार हैं।
हाँ,
मैं कह रहा हूं विघ्नेश और बजरंग की तरह गौतम गौतम गंभीर थोड़ी है।
विग्नेश नहीं है, नाम तो ठीक बोलिए, विनेश है।
नहीं विनेश, चलिए मैं कह रहा हूं विघ्नेश का भी अच्छा अर्थ होता है विनेश, मैं कह रहा हूं भगवान गणेश जी का नाम है विनेश।
हाँ, देखिए फिर विघ्नेश, नाम गलत बोलने पर यहां पर अदालत में केस हो जाते हैं, आप लोग करवा देते हैं बीजेपी वाले।
चलिए मैं मैं चलिए मैं उसके लिए माफी मांगता हूं।
हाँ, देश की, देश की बेटी है ना।
और बताइए आप आप अगर इसी पे मुझे खींचना चाहते हैं, इसी पे सवाल खड़ा करना चाहते हैं, वो अलग बात।
अरे आप करते आए हैं, आपसे सीख रहा हूं।
चलिए ठीक है, आप मुझे बता दीजिए कि विनेश और बजरंग पूनिया ने जब पहला धरना दिया आईजीआई स्टेडियम में तो उन्होंने क्या कहा था?
हाँ,
वो चलाना चाहिए आपको, वो बताना चाहिए आज कि ये वही चेहरे हैं, ये वही चरित्र हैं जो इस देश में जन अवधारणा, जन अपेक्षा जो होती है, जो जन विश्वास नहीं, जिन्होंने कहा कि हम तो इस कारण से ये धरना प्रदर्शन और इस मोर्चा को हमने संभाला हुआ।
हम्म, चरित्र पर सवाल उठा रहे हैं। अच्छा, राजनीति आदमी क्यों करता है?
आज आपने अंतर किया ना, अरे आपने अंतर किया ना संदीप जी, आप
अच्छा, मैं वैसे ही जानना चाह रहा हूं, अरे अज्ञानी हूं, नादान हूं, थोड़ा सा राजनीति एक सामाजिक बदलाव का जरिया भी होता है।
सर, मैं आपको मैं आपको सूरज मानता हूँ, अपने को दिया मानता हूँ, आप में रोशनी ज़्यादा है, आप ज़्यादा किसी चीज़ के लिए जोर जोर से आप अपनी बातों को रखने में नहीं, सवालों को, सवालों की पुख्ताई जो है इस बात में नहीं है।
हाँ। नहीं, मैं जोर से नहीं, मैं तो बड़ा बहुत ही और और मध्यम और धीमे सुर में पूछूं, राजनीति क्या सामाजिक बदलाव का भी एक जरिया होता है?
सर मैं तो कह रहा हूं कि होता है, लेकिन कम से कम आदमी जिस नैतिकता, आज जो एक नैतिक मोरल अथॉरिटी जो है ना, आज जिस मोरल नहीं सर,
होता है। अच्छा, ब्रजभूषण शरण सिंह बीजेपी में बने रहें, ब्रजभूषण शरण सिंह को टिकट ना देकर नैतिकता का तकाजा भी आप दिखा दें, लेकिन टिकट दे दें उसके बेटे को।
हम्म हम्म
वर्ल्ड रेस, इंडियन रेसलिंग फेडरेशन जो है उसमें आमूलचूल परिवर्तन की बात हुई थी, उन्हीं के एक उन्हीं के एक चमचे
संदीप भाई, सौ ऐसे एग्जाम्पल, सौ उदाहरण, सौ ऐसे उदाहरण आपको कांग्रेस में मैं दिखा सकता हूं जिनके बेटा बेटियों के साथ जिन्होंने, क्या मुझे बताइए सज्जन कुमार की जगह नहीं नहीं सज्जन कुमार के भाई रमेश कुमार को मिला या नहीं मिला?
को अध्यक्ष बना दिया जाए, उन्हीं के गुर्गे को। फिर what अबाउटरी होने लगी, फिर पुराना इतिहास बताने लगेंगे।
नहीं नहीं नहीं, फिर वही बात, फिर आप इतिहास भूगोल पे आके फिर अपने कन्नी काट जाएंगे सवालों से, क्या मतलब बनता है इसका?
वर्तमान में आइए ना, वर्तमान में आइए ना, वर्तमान की बात करते हैं ना।
मैं वर्तमान में ही जी रहा हूं, मैं वर्तमान की ही बात कर रहा हूं कि हम इस देश में हमारे आने वाली पीढ़ियों को कुछ वो संदेश तो दीजिए मेरे भाई।
हाँ। हाँ। हाँ।
आप जब कहते हैं ना कि जमीन भी बेच देंगे, आसमां बेच देंगे, अगर आ, वत, आ, कलम के सिपाही अगर सो गए तो वतन के रहनुमा वतन बेच देंगे।
अच्छा,
तो मेरे भाई कम से कम इतना तो आप ये इतना तो गुंजाइश रखिए अपने कार्यक्रम में कि अगर ऐसे लोग अगर आते हैं तो उनके इरादे, उनके वादे, उनकी सोच, मैं कह रहा हूं बिल्कुल नहीं है।
गलत इरादे हैं तो मतलब आपत्ति किस बात पर है?
और खिलाड़ी आए लेकिन इसके साथ ना आए, ऐसी फरमान और ऐसे ऐलान के साथ ना आए कि हम राजनीतिक वास्ता नहीं रखते हैं। ये जन, ये आपका जो जन विश्वास है, ये जन अपेक्षा है, उसको कमजोर करने वाली ये स्थिति है।
राजनीति में अरे बाकायदा आ गए, पार्टी ज्वाइन कर ली। आज बड़े आक्रामक मुद्रा में ये चुनाव का तनाव है, वही पहला सवाल, वो तनाव आ गया क्या कि नहीं नहीं ये धोबी पछाड़, ये दांव तो ना चल गया।
संदीप भाई, मैं नहीं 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 तनाव कुछ नहीं है, नहीं नहीं साहब, मैं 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 आपसे हाथ जोड़ के ये कह रहा हूं ना, अरे अरे नहीं नहीं संदीप भाई, आप बड़े हैं, आप बहुत दिनों से पत्रकारिता में हैं, हम लोग बस तो मैं कह रहा हूं कि अगर नहीं है तो आज आज बस आप देखते हैं ना।
नहीं नहीं, मैं ना काऊ से दोस्ती ना काऊ से बैर। अभी अभय दुबे को अभी देखना सवालों की धार। पहले आप आप धार से इतने परेशान क्यों हो गए?
सर, आज देखेंगे तेल और तेल का धार भी देखेंगे कि आप कैसे, बिल्कुल देखेंगे।
तेल और तेल की धार भी देखेंगे। मतलब मनोहर लाल खट्टर कह रहे हैं पहलवानों का आंदोलन राजनीति से प्रेरित था। अगर कोई इंसाफ की लड़ाई लड़ रहा है और तब बीजेपी के शीर्ष नेतृत्व के कान में जू नहीं रेंगती है।
भाई साहब, आपने एक नहीं, नहीं, एक अंडरलाइन किया, एक अंडरलाइन किया, साक्षी मलिक, नहीं नहीं
हम एक मिनट, अब सुनिए, अब आवाज मैं तेज करूंगा, अब मैं आवाज तेज करूंगा, अब मैं आवाज तेज करूंगा।
बोलिए बोलिए
सौ मीटर की दूरी पर संसद, हमारे देश की आन मान शान, हमारी पहलवान, हमारी बेटियां, हमारी बहनें वहां पर धरना दे रही हो, कोई किसी के कान में जू ना रहेंगे, एक नेता ना उनसे मिलने जाए, उनको बताएं एक समुदाय से हैं, एक राज्य से हैं, और गला फाड़ने लगे पश्चिम बंगाल पर।
जी। बी जी। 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 हाँ। बिल्कुल बिल्कुल।
यह आपका नैतिकता का तकाजा है।
नहीं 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 बिल्कुल मैं सही बात कह रहा हूं।
क्या बातें कर रहे हैं आप?
अगर नैतिकता यहां पे जाके रुकती है तो सबसे सबसे पहले नहीं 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 जिनकी राजनीति की आप नहीं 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 यौन शोषण में जो चार्जशीट फाइल हुआ, एफआईआर फाइल हुआ, दिल्ली पुलिस में नहीं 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 नहीं, आप गलत नहीं, आप गलत परोस रहे हैं अपने दर्शकों को।
तो मतलब आप अपनी मेरी नैतिकता तेरी नैतिकता, तेरा यौन शोषण मेरा यौन शोषण, ये राजनीति करेंगे आप। कब हुआ? सुप्रीम कोर्ट का डंडा चला तब हुआ, धमकाया गया लड़कियों को फोन पर, वो सारे एविडेंसेस हैं, उनकी पुलिस प्रोटेक्शन हटाई गई।
नहीं नहीं संदीप भाई, ये नहीं चलेगा। दर्शकों को ये नहीं नहीं, एबीपी के दर्शक ऐसे थोड़ी हैं।
अच्छा, ये नहीं चलेगा, जो आप कर रहे हैं वो नहीं चलेगा, जो पर्दादारी हो रही है वो नहीं चलेगी।
नहीं, मैं आपको नहीं नहीं नहीं, मैं दावे के साथ कि आपके 48 घंटे में कंप्लेन के 48 घंटे में सुप्रीम कोर्ट ने, हमने जब कंप्लेन इनका आया 48 घंटे में एफआईआर हुआ था।
आपको जानकारी नहीं है, फिर मैं टाइमलाइन बताऊं।
उसके बाद सर फिर वही मैं वही सुप्रीम कोर्ट के कहने के ऊपर एफआईआर
सबसे पहले जन अरे भाई, सबसे पहले जनवरी में बैठे, सरकार ने कहा कमेटी बनाएंगे, दो दो कमेटी बनाई, निकला कुछ नहीं, सिफर।
सर सर मैं ये कह रहा हूं, मैं कह रहा हूं किसके कंप्लेन, किसी के कंप्लेन पे ही होगा ना एफआईआर।
दोबारा बैठना पड़ा, वहां से टेंट उखाड़ दिए गए, वहां से तखत उखाड़ दिए गए, ये गए हरिद्वार अपने अपने मेडलों को प्रवाहित करने के लिए, तब सब चुप बैठे रहे।
अरे भाई किसी के कंप्लेन नहीं नहीं, किसी का कंप्लेन पे होगा ना एफआईआर। आप बोलने दीजिए ना। नहीं नहीं, कंप्लेन किसी के कहने पे ही होगा ना कि हमारे साथ ये गलत हुआ।
ओ, अच्छा,
अगर वो कंप्लेन देने के बाद एफआईआर नहीं हुआ था, चार्जशीट नहीं हुआ होता, कोई और कानूनी कार्रवाई नहीं हुई होती, तो समझ में आता कि आज की डेट में भारतीय जनता पार्टी जो है इस चीज से बच के निकलना चाह रही है, जैसे ममता बनर्जी ने बच के निकलने की कोशिश करी, जिसका आप हमारे ऊपर उससे तुलना करके आज इस चीज को कहीं खड़ा कर रहे हैं।
हम्म, अच्छा, तो मतलब ये कोरी, मैं समझ गया, मैंने हर तरह से सवाल पूछे और भाई राजनीति तो आप कर ही रहे हैं।
जैसे ही घड़ी का कांटा दोपहर ढाई पे आए, बबीता जी का दिल सास बहू साजिश के लिए मचल जाए। और ये है इनकी बहू। पूरे दिन ऑफिस की टेंशन हो जाए गॉन जब ये करें अपना फेवरेट शो फ्री टाइम पे ऑन। इनकी तरह आप भी देखें अपना फेवरेट शो अपने टाइम पर और डाउनलोड कीजिए एबीपी लाइव ऐप अपने स्मार्ट टीवी पर।
ABP NEWS आपको रखे आगे।